हेलो एवरीवन, आज मैं बताऊंगी आईएएस के बारे में। आईएएस क्या होता है? IAS ऑफिसर सिविल सर्विस में सबसे सर्वोच्च पद माना जाता है, जिसके लिए केवल जुझारू अभ्यर्थी का ही चयन किया जाता है। किसी भी उत्कृष्ट पद के लिए केवल आईएएस पद को ही वरीयता दी जाती है, वो चाहे केंद्र सरकार का सचिव हो या जिले का जिलाधिकारी। आईएएस ऑफिसर को ही भारतीय प्रशासन में सबसे उच्च कोटि का अधिकारी माना जाता है। जिले में चाहे सुरक्षा की बात हो या देश स्तर पर डिफेंस सचिव की, हमेशा इन पदों के लिए अनुभवी आईएएस अधिकारियों को ही नियुक्त किया जाता है। आईएएस के लिए योग्यता, आयु सामान्य वर्ग के लिए अधिकतम आयु सीमा बत्तीस वर्ष, ओबीसी के लिए पैंतीस वर्ष, four OBC non creamy layer व अन्य आरक्षित वर्ग एससी एसटी के लिए सैंतीस वर्ष है। शैक्षिक योग्यता, किसी मान्यता प्राप्त संस्था से स्नातक ग्रेजुएशन की परीक्षा उत्तीर्ण होना अनिवार्य है। यदि आपने अपना ग्रेजुएशन डिस्टेंस एजुकेशन के माध्यम से किया है तब भी इस परीक्षा के लिए योग्य हैं। आईएएस का फुल फॉर्म क्या होता है? आईएएस का full form Indian Administrative Service होता है। हिंदी में इसका फुल फॉर्म भारतीय प्रशासनिक सेवा होता है। IAS Kaise Bane? Step by step. IAS officer बनने के लिए आप निम्न चरणों का अनुसरण कर सकते हैं। सर्वप्रथम आपको बारहवीं पास होना अनिवार्य है। ग्रेजुएशन किसी भी स्ट्रीम में पास करें। यूपीएससी पोर्टल से आईएएस सिविल सर्विस के आवेदन करें। परीक्षा का प्रथम चरण प्रीलिम्स पास करें। परीक्षा का द्वितीय चरण मेंस मुख्य परीक्षा पास करें। परीक्षा के दोनों चरण के बाद इंटरव्यू में सफलता प्राप्त करें। सभी परीक्षा चरण के बाद लबासना में विस्तृत ट्रेनिंग प्राप्त करें। आईएएस ऑफिसर बनने के लिए आपको संघ लोक सेवा आयोग यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा द्वारा आयोजित परीक्षा में अच्छे अंकों से पास होना होगा। और आप लोग को वीडियो अच्छी लगी तो please like and subscribe my YouTube channel and share जरूर करें।